Hello Friends, How are you? I hope आप अच्छे ही होंगे आज हम जानेंगे कि Android Phone से Desktop, Laptop या Computer जैसा निट कैसा यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों आपको सबसे पहले Chrome ब्राउजर पर जाना होगा इसके बाद में यह जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं इसपर क्लिक करना होगा और यह जो Request Desktop साइट है यह डिबबा है यह चोकन है इसपर क्लिक करना होगा ठीक है अब इसके बाद में फिर से वो इत्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यह जो new इनको नीटो टैप पर क्लिक करना बढ़ेगा और यहां पर youtube.com टाइप करना पढ़ेगा और फिर go पर जाना बढ़ेगा और इसके बाद में फिर से यह जो लाल लड़ंग में नीचे नीचे के three dots इस पर क्लिक करना है और यहां पर desktop पर क्लिक करना हो यह option और इसके बाद में sign in आता है यहां पर आपका जो email id है वो आप sign in कर लीजे और अब next पर जाना बढ़ेगा अब यहां पर password आपको दानला होगा यह अब next पर जाने के बाद में यह open हो जाएगा ठीक है प्रेंट्स अब मेरे चार-पाच अकाउंट है इसलिए मैं एक अकाउंट मुझे जो open करना है उस पर क्लिक करूंगा अब यह आगा है अब जो यह three lines थी यहां पर क्लिक करने के बाद में सुरे फ्रेंट्स यह फिर से पीछे आ गया मैं गलती से मैं back पर चला गया था अब यह जो three lines दिख रहे है ठीक है मैं आपको zoom करके दिखाता हूं वो three lines अब यह एक बार load होने दीजिए थेखे प्रेंट्स अब यह desktop की तरह काम करना शुरू हो गया है ऐसा करके आप आपको computer की जरूरत नहीं है आप आपके android phone पर यह computer बना सकते हैं तो फ्रेंट्स आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजे और आने वाली वीडियो किस बारे में चाहिए प्लीज कमेंट करके बाताईए और यह वीडियो लोगों पोश्ण आने के लिए शेर कीजें थैंक्स व्रेंट्स